Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम बात करेंगे azithromycin 500 mg tablet के बारे में। azithromycin एक प्रकार की एंटीबायोटिक है जो काफ़ी तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने में मदद करती है। इसका उपयोग कैसे करना चाहिए और कहां-कहां पे करना चाहिए, इसकी डोज क्या होती है, कितनी मात्रा में आप इसको ले सकते हैं, ड्यूरेशन क्या है, कब तक आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं, इसके क्या-क्या पॉसिबल साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं और इसे लेने से पहले और लेने के बाद कौन-कौन सी सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए, आपको सब समझाएंगे इस वीडियो के माध्यम से। फर्स्ट हम देखेंगे कि azithromycin का यूज़ हम कहां-कहां पे कर सकते हैं। azithromycin एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। इसका मतलब ये होता है कि ये काफ़ी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट कर सकती है, जैसे कि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में, एग्जाम्पल के लिए ब्रोंकाइटिस और निमोनिया में, स्किन इन्फेक्शन में भी ये काफ़ी यूज़फुल होती है। अगर स्किन पे कहीं पे भी कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो हम इसे यूज़ कर सकते हैं। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन में, एसटीडी, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ में भी इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा ये ईयर इन्फेक्शन, साइनस में और थ्रोट इन्फेक्शन को ट्रीट करने में भी हेल्पफुल होती है। एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि azithromycin बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने में मदद करती है। वायरल इन्फेक्शन में इसका कोई रोल नहीं होता और ना ही ये इफेक्टिव होती है। इसलिए किसी भी मेडिसिन को लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। अब हम बात करेंगे इसकी डोज और ड्यूरेशन के बारे में कि आप इसकी कितनी मात्रा को ले सकते हैं और कितने दिन तक ले सकते हैं। azithromycin की एक टैबलेट दिन में एक बार ली जा सकती है। खाली पेट या खाने के बाद आप इसे ले सकते हैं, बट मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इसे खाने के एक घंटे के बाद ही लें। ड्यूरेशन की बात करें तो azithromycin को बेसिकली तीन से पाँच दिन का कोर्स होता है। वो भी डिपेंड करता है कि किस इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट के लिए आप इसे ले रहे हैं, इसलिए इसकी डोज और ड्यूरेशन अलग हो सकती है पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग। इसलिए इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। हम आते हैं azithromycin के साइड इफ़ेक्ट पर। ये दवाएं जनरली सेफ होती हैं, लेकिन कुछ लोगों को साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि डायरिया, दस्त का लगना, स्टमक पेन, पेट में दर्द होना, नोजिया, जी का मिचलाना, सर दर्द होना। अगर आपको कोई भी नया गंभीर साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले या महसूस हो, जैसे कि एलर्जिक रिएक्शन देखने को मिले या महसूस हो, तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें।
प्रिकॉशंस की बात करें तो इस दवाई को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। अगर आपको किसी प्रकार की या किसी मेडिसिन से कोई एलर्जी है तो, अगर आप प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं तो। इसके अलावा अगर आप इस मेडिसिन के साथ कोई दूसरी मेडिसिन या सप्लीमेंट लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि काफ़ी केसेस में इंटरेक्शन देखने को मिल सकती है। मैकेनिज्म की बात करें तो azithromycin मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक की क्लास से बिलोंग करती है। मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक बैक्टीरिया को किल करके इन्फेक्शन को ट्रीट करने का काम करते हैं। ये बैक्टीरिया की प्रोटीन सिंथेसिस की प्रक्रिया में बाधा डालते हैं, जो कि प्रोटीन की ग्रोथ के लिए नेसेसरी होता है। अब हम चलते हैं ब्रांड्स की तरफ। azithromycin की कई सारी ब्रांड्स अवेलेबल है मार्केट में, जैसे कि एजी, जीथ्रोसिन, एजिथ्राल। आप अपने डॉक्टर से सलाह लेकर सही ब्रांड्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में दी गई जानकारी जनरल अवेयरनेस के लिए है। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है सो प्लीज़ कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।